दो टीनीजर्स एक दूसरी के पैर में पढ़ते हैं जब लड़के की डाक साइट बाहर निकलती है तो सब कुछ प्रावल्लम आता है वो लड़की के साथ अपसेस्ट हो चुका था हेलो फ्रेंड्स, आज के हमारी मूवी वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाता हूँ आप कोई वीडियो अच्छा रखता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कर देजेगा इसे चैनल को बहुत ही सपोर्ट मिलता है अब बीना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें हमारी main character जिसका नाम है Nicole ये introduce होती है Nicole अपने फादर अपनी stepmother और stepbrother के साथ रहती है Nicole के फादर का नाम है Steve और इसके stepbrother का नाम है Toby Nicole जब school जाती है तो उसके फादर notice करते है कि Nicole ने क्या पहना है ये उन्हें पसंद ने आया था तो उसे वो टोकते है पर Nicole उनकी बाद मानने नहीं वाली है Toby ये Steve का stepson है ये दोनों एक दूसरे के साथ इतना comfortable नहीं थे पर आज first time Toby Steve को फादर बुलाता है Steve को भी अच्छा लगता है वो Toby को स्कूल तक रैट दे देता है Nicole स्कूल में अपने फ्रेंड मार्गो से मिलती है मार्गो को थोड़े टाइम में बार में जाना था तो Nicole को भी लेकर आई actual में मार्गो को एक आदमी पसंद आया है उसे देखने के लिए ही वो गई हुई थी यहाँ पर हम हमारा और एक main character देख सकते है जिसका ना हमें डेविड Nicole जब डेविड को notice करती है तो उसे वो अच्छा लगता है एक party होने वाली थी तो इस बार में इस party के flyers distribute किये जा रहे थे एक flyer डेविड को भी मिला जब party का दीना आता है तो महरे को इसी party के बारे में Nicole से पुछती है पुछती है क्या उसके साथ चले ही कि Nicole को अपनी family के साथ आज एक concert पर जाना पड़ेगा तो इसके लिए उसे मना कर देती है बाद में Nicole फिर से अपने फादर से बात करती है कहती है इस इस concert में हम जाने वाले है मैं already वो देख चुकी हूँ मुझे फिर से क्यों जाना पड़ेगा फादर कहती है कि तब तुम सिर्फ past साल की थी तुम्हें कुछ याद भी नहीं होगा निकोल कहती है मुझे सब कुछ चीज़े याद रहती है मैं आपकी तरह past block नहीं करती है निकोल के फादर ने उसकी मदर को छोड़ दिया था इसके वारे में यहाँ यह बात हो रही थी फादर निकोल को समझाते है कि as a family हम सब लोग जाएंगे मजे करेंगे यह अच्छा दिन होगा फादर effort लेना चाहते है यह निकोल को भी अच्छा लगता है और इसके लिए वो हा कहती है गरपस ट्यू को अपने office से call आया यह उसे पता चला कि एक project पर उसे और भी काम करना पड़ेगा आज जो concert पर जाने वाले थे यह cancel हो जाता है यह बात अकर जब वो family से कहता है तो सब लोग upset है यूँकि हमेशा वो अपने काम में ही लगा रहता है निकोल भी इस पर बहुत ही ज़ादा गुसा हो गई थी तो directly मारको को call लगा दिया कहती है आज रात हम party के लिए जाएंगे रात में party में पहुँचे और मारको को जो आदमी पसंद था उसके साथ busy होके यही पर निकोल को डेविड अप्रोच करता है उससे पुछता है कि तुम dance नहीं करें निकोल कहती है कि तुम ही तो नहीं करें इसके बाद एक दूसरे के साथ डांस करने लगते है सानक से थोड़ी देर में इस party को burn करने के लिए वहाँ पुलीस आ गया पुलीस से भागते भागते हैं यह दोनों rooftop पर आते हैं निकोल मारको का wait कर रही थी और मारको एक अलग रास्ते से यहाँ से चली गई डेविड फिर निकोल को river के पास एक beautiful से जगा पर लेकर आता है निकोल डेविड के गाड़ी के बारे में बात करती है यह थी है कि गाड़ी तो उन्होंने बनाना burn कर दिया था क्योंकि explode करती है डेविड कहता है इसे सही से बनाया नहीं गया इसमें इस गाड़ी का कोई भी fault नहीं है कि ऐसे ही पड़ी हुई थी तो मुझे बुरा लगा निकोल को डेविड की thinking अच्छी लगती है इसके बाद यह अलग-अलग चीजों के बारे में बात कर रहे थे निकोल कहती है कि जब मैं 9 years की थी तब ही मेरे father ने मेरी mother को छोड़ दिया था मेरी mother हमेशा बहुत ही disturbed रहती थी वो फिर डेविड को उसके parents के बारे में पुछती है डेविड कहता है कि वो ज़रा दूर रहते है पर हमेशा मैं उन्हें call करता रहता हूँ वो एक perfect couple है उनमें कभी भी किसी serious चीज़ को लेकर fight नहीं होती है निकोल फिर डेविड को देखकर अजिब साहसती है तो डेविड उससे पूछता है कि ये क्या था वो कहती है जब मैंने तुमें first time देखा तो मुझे तुम बहुत ही अलग लगे थे एक्चुल में तुम बहुत ही sweet हो डेविड भी गहता है ये तुम बहुत ही beautiful हो उसे इतनी अच्छी लगी कि उसे लगता है कि कोई भी चीज इतनी सही हो नहीं सकते उसमें कुछ ना कुछ तो गड़बड होगी है निकोल भी admit करती है ये मुझे में थोड़े से flaws है जो तुमें वक्त के साथ पता चलेंगे ये दोनों करीब आ गए और एक दूसरे को kiss कर रहे थे डेविड निकोल के साथ intimate होना चाहता था पर निकोल उसे रोक लेती है वो wait करना चाहती है कहती है ये ही मेरा fault है डेविड कहता है तुम्हारे इस decision को मेरे respect करता और admire भी उसके लिए wait करेगा निकोल को जल्दी कह जाना था डेविड उसकी watch लेकर इसे half hour पीछे कर देता है कहता है कि अब तुम्हें time के बारे में worry करने की कोई भी जरूरत नहीं है जब वो घर पर आई तो लेट हो चुकी थी निकोल की step mother जिसका नामे लॉरा उस पर बहुत ही गुस्सा थी तो कहती है कि मैं तुम्हारे लिए बहुत ही वरीड थी निकोल बहाना बनाती है कि उसका watch खराब हो गया था यहावर लॉरा निकोल को लॉरा एक साथ थे तो लॉरा कहती है कि तुमने उसे बहुत ही जादा छूट देखकर रखी है अगर वो फिर से ऐसा कुछ करती है तो तुमें उसे स्टिक लिक कुछ सजा देनी चाहिए स्टिक कहता है तुमने उसे जो कहा यह भी बहुत ही गलत था निकोल और डेविड अब एक दुसरे से रेगुलरली मिलने लग जाते है डेविड कहता है मुझे तुमारी फैमिली से मिलना है यह सुनकर निकोल को भी अच्छा लगा इसके बाद डेविड इंसफ से मिला इनक दुन्टे दुन्टे डेविड भी उसके पास आया स्टिव पुछता है कि लाइफ किस तरह से चल रही है डेविड कहता है लाइफ के बारे में तो मुझे ज़्यादा आपको पता होगा इनके बाते चल रही थी तब यहां मार्गो आई मार्गो डेविड के सामने ही पॉलर कोस्टर पे ही डेविड निकोल को प्लीज करता है जब डेविड स्टीव के रूम में था तो स्टीव का क्लॉक भी उसने हाफ अवर पीछे कर दिया था इस वज़े से स्टीव अपना बहुत ही इंपोर्टन काम टाइम पर खतम नहीं कर पाया अब यह सही से कंप्रीट जाती है अब घर पर निकोल और उसका प्रदर यह दोनों अकेली है राद में निकोल डेविड को क्वाल लगाती है कहती है मेरे पैरंट्स एक दू दिन के लिए नहीं आने वाले अगर तुम चाहो तो राद में घर पर आ सकते हो डेविड कहता है कि मैं जरा बाहर हूँ तो अभी के अभी नहीं आ सकता चाहिद राद में मैं आ पाओ निकोल ने फिर घर के लौक का कॉम्बिनेशन उसे दे दिया डेविड राद में निकोल के पास आकर उसके साथ इंटिमेट हो जाता है इसके बाद नेक्स डे जब निकोल स्कूल में थी तो अपने एक फ्रेंड से बात कर रही थी डेविड उसे पिक अप करने के लिए आया उसे इस बात पर गुसा आ गया और वो निकोल के फ्रेंड को बहुत मारता है निकोल उसे रोकने की कुशिश करती है तो उसे भी हट कर देता है वो उसे रोकने के लिए कहती है कहती है यहाँ से चले जाओ उससे ब मुझे लग गया नेक्स दे जब निकोल स्कूल में आई तो उसके लॉकर में डेविड ने एक लेटर छोड़ा था इसमें लिका है कि वो बहुत ही सौरी है जो भी हुआ उसे बात करना चाहता है स्कूल के बाद मारगों के यहाँ उसने उसे बुलाया है इस चीज़ को निकोल इगनोर कर देती है इसके बाद डेविड ने नेक्स दे निकोल के लिए फूल भेजे जो डायरेक्ली उसने डेस्बिन में डाल दिये रात में निकोल अपने रूम में रो रही थी तो लॉरा और स्टीव इससे ज़रा परिशान हो जाते है निकोल से बात करने के लिए लॉर रखता है कि निकोल की मदर को उसने छोड़ दिया इसी वज़े से निकोल यह सब चीजे करती है निकोल गयती है ऐसा कुछ भी नहीं है मेरे पास मेरी खुद की लाइफ है जिसे मैं जी रही हूँ यही बेडरूम में डेविड जब निकोल के साथ इंटिमेट हुआ था तो प्रोटेक्शन पड़ा हुआ था यह स्टीव नोटीस कर लेता है स्टीव कहता है कि आज से तुम किसको डेट करोगी किसको नहीं इस सब डिसीजन मेरा होगा वो निकोल को रात में घर से बहार जाने में भी रिस्टिक कर देता है निकोल जब मारकों के घर पर थी तब ही ड मार डालूँगा मैं तुमसे बहुत ही प्यार करता हूं हम दोनों को एक दूसरी की केर लेनी चाहिए उसे फिर से सौयरी कहता है इसके बाद निकोल ने उसे माफ कर दिया स्टीव जब घर पर पहुचा तो निकोल और डेविड उसके पूल में थे इस पर वो बहुत ही जादा गुसा हो गया था लोरा से इसके बारे में बात करता है तो कहती है तुमने ही कहा था क्यों घर के बाहर नहीं जा सकती है डेविड फिर से निकोल की लाइफ में है ये स्टीव को थोड़ा भी अच्छा नहीं लगता उसने फिर डेविड के बारे में इन्विस्टिगेशन कर स्टार्ट किया उसे पता चला कि डेविड एक और्फन है मुवी में डेविड ने निकोल को कहा था कि उसकी फैमिली बहुत ही खुश है यह उसने जूट कहा था यह सब बात स्टीव लौरा से कहता है कि कुछ ना कुछ तो डेविड में गडबड है लौरा कहती है इसायद उस से तुम दूर रहना वरना अच्छा नहीं होगा डेविड कहता है कि मुझे लगा था कि तुम में कुछ भी दम नहीं है बहुत तुम जो कह रहे हो यह नहीं हो सकता जब निकोल को तुमारी जरुरत थे तो तुम उसके लाइफ में नहीं थे मैं हमेशा उसका साथ दूँग तुम रिलाकस करो हम प्राक्टिकली अफफैमिली ही है स्टीव इससे और भी ज्यादा घुशा हो गया स्टीव की जाने के बाद डेविड अपने आप को जोर जोर से मारने लगता है इसके बाद स्टीव एक लायर के पास आया था बो छाता है कि डेविड और निकोल एक फूट के दिया था निकोल अपने फादर से कहती है कि मैंने आपके सब रिस्पेक्ट अब खो दी है वो गुस्से गुस्से में ही डेविड के साथ बाहर चली गई यह दोनों हैंग आउट कर रहे थे तो डेविड निकोल से कहता है तुमसे बहुत प्यार करता हूं निकोल भी कहती है कि हमें कोई भी जुदा नहीं कर सकता डेविड निकोल को इन्वाइट कर रहा था कि चोलो मेरे घर पर एक पार्टी है पर निकोल कहती है यह मुझे घर जाने में लेट हो जाएगा उसके फादर वरी करेंगे और यह वो नहीं चाहती है निकोल फिर अपने घर तक त जादा हर्ट हो गए वो घर आई उसने अपने फादर को बताया कि मैं बहुत ही सौरी हूँ मेरी वज़े से आपको इतनी सारी तकलिफ हुए अब डेविड और निकोल की बीच में सब कुछ खतम हो गया है तो फादर को भी अच्छा लगता है वो फिर निकोल के पास आये उसे जब निकोल स्कूल में थी तो डेविड से कुछ भी बात नहीं करना चाहती थी देविड उसे बात करने के लिए उसका नामे से यह रोक लेता निकोल का यह इस पीस बहुत ही बुरा लगता है उसे sorry कहती है कहती है कि मैं बहुत ही ड्रंग थी इसे वह जैसे सब हुआ वो मुझे force कर रहा था निकोल ने मारको को माफ नहीं किया मारको रोते रोते ही घर चली कि डेविड भी निकोल की घर के बाहर ही था तो घर जाते-जाते उसका वो पीछा कर उसे रोक कर बोचता है कि तुमने निकोल से कहा क्या मारगो कहती है कि उसे हमारे बारे में पता चल चुका है वो मारगो को धम की देता है कहता है उसे तुम सही से समझा वरना मैं तुम्हें मार डालूँगा रात में डेविड फिर से निकोल के घर पर आया स्टीव ने डोर ख सिर्फ निकोल है हमेशा की लिए स्कूल में निकोल को उसका फ्रेंड हम फोल्स करता एक तो इससे डेविड को बहुत ही घुस्सा आया स्कूल खतब होने के बाद मुझे हमेशा अलग-अलग फ्राइब में रखा जाता था वहां की डर गया और भागने की कुशिश करता है डेविड उसे पकड़ कर मार डालता है नेक सिन में हम देखते हैं कि स्टीव अपना काम खतम करकर जब पार्किंग में आया तो उसकी गाड़ी को डेविड ने तोट डाला था अब डेविड फाइलन्ड हो चुका है तो सब फैमिली को वान करने के लिए स्टीव उन्हें मैसेज करता है पर यह सब बाहर थे निकोल एक शॉपिंग मॉल में थी जब वो वाश्रोम में आई तब ही डेविड उसके पास आ जाता है उसे कहता है कि हम दोनों में जो है यह बहुत यूनिक है सब लोग हमें जुदा करने की कोशिश क रहे है यह में होने नहीं दे सकता यह कैकर वहां से जला गया निकोल बहुत जाधा OFF सब हो देशन universities करने लगता है थोड़ी देर में डेविड और उसके फ्रेंड के खर पर आया है उनके घर का हाल देह कर यह सब गस्सा हो गया डेविड का एक फ्रेंड कियाता है इसने घर स मैं उसे मार डालूंगा डेविड कहता है कि आज रात हम चलेंगे रात में निकोल की घर पर मारगो आती है वो गहती है कि गैरी की बॉड़ी उन्हें मिली वो बहुत ही डर चुकी थी स्टीव को पता था कि डेविड कुछ ना कुछ तो करने ही वाला है तो इसी वाजे से पु सब बहुत ही डर गए उन्हें पुलिस को कॉल करनी की कोशिश की पर बहार से डेविड और उसके फ्रेंज ने सब टेलीफोन लाइन्स कट कर दिये स्टीव स्मार्ट था तो उसने घर को बहुत ही ज़्यादा सीकुरिटी रखी है घर की क्लासेस कोई जल्दी से तोड़ नह कर सके इसलिए घर के लाइड भी इन्होंने बन कर दिये है मार्गो निकोल और उसका ब्रदर ये सब बेडरूम में थे वहाँ पर कोई उपर जड़ कर आ रहा था तो निकोल उसे भी नीची गिरा देती है जो भी लोग घर में अंदर आने की कोशिश कर रहे थे स्टीव इन सब से नहीं पड़ता है इनके घर से बहुत ही दूर एक सेकुरिटी पोस्ट है घर में अंदर आ था तो निकोल टॉच लेकर सिगनल दे रही थी वहाँ का पुलिस नुटिस करता है और देखने के लिए वहाँ पहुचा तो उसे हैंडल करने के लिए डेविड वहाँ आया वह समझ चुका था कि डेविड कुछ न कुछ तो गडबड कर रहा है अब यह पुलिस ओफिसर सब को अरेस्ट कर रहा था स्टीव भी बहार आया सब चीजों के बारे में इस पुलिस ओफिसर को बता रहा था तबी अचानक से डेविड के फ्रेंड ने इस पुलिस ओफिसर को मार डाला डिविड और उसके फ्रेंड फिर स्टीव पर गन लगाते हैं कहते हैं कि हमें घर में लेकर चलो लॉरा भी घर का डोर ओपन कर देती है निकोल को रियलाइस होता है कि गाड़ी में एक सेलफोन है जहां से पुलिस को कॉल कर सकते हैं इस बेडरूम से सिर्फ उसका ब्रदर निकल सकता है ब्रदर गाड़ी में पहुच्ट हो जाता है पर डेविड के फ्रेंड ने उसे नोटिस किया उसने गाड़ी पर फायर किया पर निकोल का ब्रदर गाड़ी स्टार्ट करकर उसे कुचल लेता है उसने फिर पुलिस को कॉल किया यह जो सब कुछ हो रहा तब डेविड ने स्टीव और लॉरा को बान दिया था डेविड का फ्रेंड है निकोल की घर में गुज गया वो निकोल के साथ जबरदस्ती इंटिमेट होने वाला था पर डेविड ने उसे मार डाला डेविड निकोल को कहता है कि तुम अब अपने फादर को गुडबाय को ह जब तुम सब चीजों को छोड़ दोगी तब हम एक साथ होंगे निकोल के फादर को मारने वाला था तब निकोल एक वुड़न स्टेक लेकर इससे उस पर वार कर देती है अब डेविड निकोल को हर्ट करने वाला था तब इस्टीव उसे पकड़ता है और उपर से नीचे गिरा देता है इससे डेविड की डेथ हो गये इसके बाद पुलिस को बुलाया गया और सब कुछ ठीक हो गया निकोल को डेविड तो बहुत अच्छा लगा था तो उससे पता नहीं था क्यों कितना बड़ा साइको है उसके फादर हमेशा से उसे प्रोटेक कर रहे थे पर उसने उनका सुना ही नहीं जब डेविड ने सब लाइन्स क्रोस कर दिये तो इन पर बहुत भारी पड़ा फाइनली स्टीव ने अपनी डॉटर को प्रोटेक किया इसी तरीके से इस मूवी की एंडिंग हो जाती है अगर आप को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस व है अगर किया